पुल्वामा आतेंकी हमले के बाद कंगाल पाकिस्तान को जटका बॉडर से रोज लोट रहा सत्तर करोड का सामान रासवा सदस्य अमर सिंग का बयान प्रधान मंत्री नरिन मोदी को बताये राजनीती का लोपुरुश कॉंग्रेस में मचा कोहराम कमल नात के मंत्री ने दिगविजे सिंग को दी नसीहाद नौ नकसलवादियों ने किया समरपन पांच नकसलियों पर था ग्यारा लाग का इना और कपिल के शो में आएंगे सुनील ग्रोवर सल्मान की फिल्म भारत का करेंगे प्रमोशन नमश्कार मैं हूँ शेफाली आप देख रहे हैं दाखलनी उजब खबरे विस्ताज से पाकिस्तान के इशारे पर हुए पुल्बामा अतंकी हमले के बाद पाकिस्तान की कमर तूटना शुरू हो गई है पाकिस्तान के मोस्ट फेवर्ड नेशन का दर्जा चिंते ही पाकिस्तान को रोज सतर करोड का नुकसाई शुरू हो गया है और बौर्डर से ही पाकिस्तानी सामान की पापसी शुरू हो गई है भारत पाकिस्तान को हर मोर्चे पर घेर रा है इसी कूट नेटी के तहट बारत ने पाकिस्तान को दिया most favorite nation का दर्जा वापस ले लिया और पाकिस्तान से आने वाले सामान पर 200 FD टेक्स लगा दिया है पहले से आर्थिक कंगाली जेल रहे पाकिस्तान की कमर भारत के इस कदम से और तूट जाएगी अरवों रुपयों का शौरा बॉर्डर से वापस लौट रहा है शौरा से लदे सेंकलो ट्रक भारत पाक सीमा पर खड़े हैं करोन रुपय के चीने के ट्रक भी वापस हो रहे हैं अनुमान है कि इससे पाकिस्तान को रोजाना करीब 50 करोड का नुकसान हो रहा है भारत के इस फैसले से पाकिस्तानी व्यापारियों में हाहा कार मच गया है अगर सीमेंट और ताजा फलों के सेंकड़ों ट्रकों का नुकसान जोड लें तो पाकिस्तान को रोजाना होने वाला नुकसान करीब 70 क्रोल का है पाकिस्तानी नुज चैनल में इस संबन में खबरें चल रही है कि भारत के इस कदम से व्यापारियों और पाकिस्तान को कितना नुकसान हो रहा है एक व्यापारियों ने चैनल को बताया कि मान लीज़े कि एक ट्रक में 15 लाग का शुआ रहा है तो अब उस पर 30 लाग रुपे टेक्स देना पड़ेगा बताय जारा भारत के इस कदम से 15 दिन में पहले से टूट चुके पाकिस्तान में तरही तरही मस सकती है रासभास सदस्य अमर सिंग ने पुलबामा की घटना पर कहा कि प्रधान मंत्री ने सेना को पूरी छूट दे दी है परिणाम भी दिखने शुरू हो गए है प्रधान मंत्री मोदी को चुनाव जीतने का वरदान है वह जंजन की सूचते हैं देश को मोदी जैसे लहपुरुष की जरूरत है राज्यसभास अदस अमर सिंग ने सापा बासपा की राजनीती पर जम कर तंज कजा उन्होंने पूर्व मंत्री बलराम यादव पट्टेपणी करते हुए कहा कि वह बिमार नेता हैं और अभी तक स्वस्थ नहीं हुए इस जिले में केवल जातिकत राजनीती जलती है इसलिए यहां अमर सिंग जैसे लोगों की जरूरत नहीं है ऐसी राजनीती से तौबा पुल्वावा की घटना पर कहा कि प्रदान मंत्री ने सेना को पूरी छूट दे दी है परिणाम भी दिखने शुरू हो गए हैं प्रद पूर्व मुख्य मंत्री दीगविजा सिंग और कमलनाथ सरकार के मंत्री उमंग सिंगहार अब आमने सामने आ गए हैं वहीं दीगविजा सिंग के मंत्री पुत्र जैवर्धन सिंग इस मामले पर मध्यस्त की भूमिका में नज़र आए कमलनाथ सरकार में दीगविजा सिंग के दखल से विवात की स्थिती बन गई है जब दीगविजा सिंग ने नर्मदा किनारे हुए व्रक्षा रोपन के मसले पर सरयाम वनमंत्री उमंग सिंगहार की समच पर सवाल उठाए तो उमंग सिंगहार ने दीगविजा सिंग को पत इस मामले में दिग्विजस सिंग ने कहा जो मुझे कहना था मैं कह चुका हूँ अब इस मामले पर दिग्विजस सिंग खुद को अलग थालग सा महसूस कर रहे हैं उनकी सारवजनिक टिपड़ी की शिकायत राहुल गांधी तक पहुच गई है दिग्विजस सिंग को वनमंतरी उमंग सिंगार के पत्र के मामले को लेकर जैवर्धं सिंग ने कहा कि ऐसी कोई नाराजगी वाली बात नहीं सबका अपना अपना स्टाइल होता है उन्होंने कहा सिंगस्त मामले को लेकर पूर्वे मुख मंतरी दिग्विजस सिंग ने बात क जाने की अलग स्टाइल होती है तो और जो भी पत्त लिखे गाए है जो भी बात मन में थी वह भारा रही है तो इसमें किया है तो उनका अधिकार है उनने उनने बात की थी क्योंकि कुछ जगा ये रेपोर्ट सामने आ रही थी कि सिंगस में क्लीन चिट दी गई लेकिन ऐसा बिल्कुल हुआ नहीं है असलियत ये है कि जो प्रश्ण पूचा गया था उसमें ये ओलेक था कि या सिंगस गोटाले की रेपॉर्ट पस्तुद हुए और क्योंकि वह रेपॉर्ट मेरे विभाग में नहीं आई है तो इसलिए हमने का कि रेपॉर्ट पस्तुद ह लेकिन में वापिस कह रहा हूं हमने उस रिपोर्ट को बुलवाया है जैसी रिपोर्ट आएगी हम सिंगस घुटाले की पूरी जाच करवाएंगे नगरिय प्रशाशन मंत्री जैवर्धन सिंग ने कहा कि सिंगस्त मामले में कोई क्लीन चिट नहीं दी गई है वह उस मामले मे पूर्व में नेतान प्रतिपक्ष रहे अजैसी ने जिन बिंदू को लेकर घुटाले की बात की थी उस फाइल को ढूंडा जा रहा है इन मामलों पर कॉंग्रेस के भीतर ही तलवारे खिचना शुरू हो गई है जिससे जाहिर होता है कि मुख्यमंत्री कमलनात के लिए आग में चौग बजार सित एक अपार्टमेंट में आग लगने से सतर लोगों की मौत हो गई सभी शब वरामत कर किये जा चुके हैं पुराने धाका के पास एक कैमिकल बेर हाउस में बुदवार रात से आग लगी थी जिस पर बड़ी मुश्किल में काबू पाया गया कैमिकल व एक गैस सिलेंडर के फटने से लगी सिलेंडर में लगी आग कैमिकल के कंटेनर पहुंची जहां उसने बीशन रूप ले लिया इस हाथसे में अब तक सतर से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है जहां आग लगी है वहां अत्यंत जोलेंशील कैमिकल रखा था जिस वज़ आग बढ़की उस वक्त इलाके में ट्रैफिक जाम लगा हुआ था इस वज़ए से लोगों को बचकर निकलने का मौका भी नहीं मिल पाया आग को काबू करने के लिए मौके पर दोसों से ज्यादा फाइव बिगरेट का इस्तमाल किया गया बीस पी विदायक रमाबाई काम नाराज विदायकों ने मुखमंत्री से मुलाकात कर मंत्रियों द्वारा काम ना किये जाने को लेकर नाराजगी जताई है रमाबाई ने कहा हमारे सहयोग से सत्ता में आए और हमारी ही काम नहीं हो रहे हैं सीकों नहीं करना तो क्या हम लोग बेवकू है कि जो मंत्रा लए मंत्रा लए इस मंत्री इस मंत्री इस मंत्री इस मंत्री इस मंत्री के पास जा रहे हैं चिट्ठी लेके एक लेटर फेट पर लिक के दे रहे हैं काम हो नीरा और उनकी सपने काम हो रहे हैं अधर हम एक व्यक्ति के लिए बोल रहे हैं कि इसको ट्रांसपर इधर से धर करना है तो वो उसमें नियम कानून है और खुद के यहां गधों को घोड़ों की रेशा में दोड़ाया जा रहा है बासपा विधायक रमाबाई ने कमनास सरकार पर कई आरोप लगाए रमाबाई ने कहा कॉंग्रेस के सारे काम हो रहे हैं हम अगर किसी ट्रांसफर को बोलते हैं तो नियमों का हवाला देते हैं कोई काम नहीं कर रहे हैं मंतरी खुद के मंतरी बनने को लेकर उन्होंने कहा अभी नहीं तो लोग सभाद चुनाव के बाद बनूंगी मंतरी रतलाम के बीजेपी विधायक चैतन ने कश्यप ने वेतन भत्ता और पेंशन ना लेने का फैसला किया हैं विधायक ने कहा कि सरकार वेतन भत्ते में मिलने वाले पैसे को सरकारी खर्च और समाजी कारे में लगाएं विदायकों को खुद की सेल्डी की बड़ चिंता रहती है लेकिन एक ऐसे भी विदायक है जोनों ने वेतनमान और पेंशन ना लेने का फैसला किया है हम बात करें रतलाम के विदायक चैतन कश्चप की चैतन कश्चप रतलाम सिटी से बीजेपी के विदायक है और विदान सब्सक्राइब में भी यही करासा निद्बार भी क्योंकि यहां मैं राजजीती में सिवा के मांजिर्थ आया हूं और मैं चाहता हूं कुछ जो सब्सक्राइब रखना चाहिए और हम राज़कोश्च के अंदर विस्मास करके कि यह कल्याण कारी कामों में जग हीत के कारिय लगे गा तो सब्सक्रां के सब्सक्राइब शाजब सब्सक्राइब और कि पहली बार नहीं है जब विदायक ने वेतन मानना लेने का फैसला किया। कश्षप ने पहले भी बीजेपी सरकार में वेतन मानना लेने का निर्णे लिया था कश्षप ने का कि हो सामाज ये कारियों के लिए राजनीती में आए हैं और जन सिवा उनका करतव है विदायक कश्षप ने दूसरे विदायक कों से भी अपील किया लेकिन जो समर्थ हैं उनको राजनीती में आदश के तौर पर ऐसा करना चाहिए लेकिन MP में उन जैसा कोई दूसरा विजाएक अब तक सामने नहीं आया है समय ब्रेक का है ब्रेक के बाद जल्द हाजिर होंगे आप देखते रहिए दाखल नियूज आप देख रहे हैं दाखल नियूज आप देख रहे हैं दाखल नियूज प्रेक के बाद आपका स्वागत है जबलपूर के जिला सहकारी बैंक में चोरों ने धावा बोलकर 80 लाख से ज़्यादा की चूरी को अंजाम दिया पिछले एक साल से बैंक के CCTV कैमरे बन पड़े थे और चौकीदार भी राद को बैंक में नहीं रुपता था शाहपुरा भीटोनी धाना अंतरगा जिला सहकारी केंद्रे बैंक में चोरों ने बड़ी वारदात को अंजाम दिया चोरों ने बड़े शातिराणा अनदास से बैंक में चोरी को अंजाम दिया तब चुरी होने के बाद वे ये तिजोरी खोलेंगे तब पता चलेगा कि क्या बेलेज बचा हुगा है कि पूरा चला गया चाड़े-दस बजे जैसे हमारे चप्राची ने खोला तो वहां का ताला टूटा हुगा था तुरत पुलस को इनफरमिशन दिया जिसके बाद अब ये कारवाई चल दए केमरा तो बंद है चाब इसके लिए मैंने उपर लिखा पड़ी की थी केमरा को नया लगाया जाए बदलवाया जाए चार पाच्छे बहीने शेक बहीने से नहीं लगत है बैंक की सबसे बड़ी लापरवाही यह रही कि बैंक के CCTV कैमरे लगभग एक साल से बन पड़े थे सुबह जब बैंक चौकिदार बैंक पहुचा तब इस घटना की जानकारी लगी चौकिदार रात में बैंक में रुकता ही नहीं था पुलिस मौके पर पहुची और डॉक क इस इनलिशन करने के पश्याद पता चलेगा कितना एक कैसे मांट गया है कल ही इनके पास में 50 लाग कोई लगवाग आया था बाकी कुछ बैलेंस और तो पूरा बाकी डेटेल और देखते हैं कितना उनका इस्टेटमेंट देते हैं और फाइर में क्या लिखवाते हैं वह कश्मीर के पुलबामा में हुए आतंकी हमले ने देश भर को जंग जोड़ दिया है दमहों में भी आतंकी हमले का जम कर विरोध हुआ तो वही दरजन भर से ज्यादा युवाओं ने घटना के तीसरे दिन मुंदन संसकार कराकर शहीदों को शद्धांजली अर्पित की माराना प्रताप चौक पर OBC, SC, STK आरक्षन की मांग करने वाले युवा, एड्वोकेट बैववफ सिंग और उनके सभी साथियों ने आतंकी हमले में शहीद हुए सेनिकों के लिए मुंदन संसकार कराया और सेनिकों को शद्धांजली दी पुलवामा में जो घटना हुई है जिसमें 42 हमारे सेनिक मारे गए हैं, उन सेनिकों को परिवार का सदस्ध मानते हुए, क्योंकि वो हमारी रक्षा करते हैं, देश के लिए कुर्बानी देते हैं, परंतु उन लोगों के इस तरीके से आतंकवादियों ने मौत के घाट उत परिवार दिया, और मुझे ऐसा विक्तिकत तोर पे मैसिस हुआ, कि मेरे घर का सदस्ध सहीद हो गया, इस देश का जो प्रतम सुतंता संगराम था, वो बुंदेल खंड की धरती से चालू हुआ था, और उसका नित्वत मेरे परिवार ने और मेरे पूरवजों ने किया था 1842 की करांती, 1857 की करांती में भी सबसे अंतिम समय तक अगर कोई लड़ा है तो वो बुंदेल खंड लड़ा है, दमो लड़ा है, और मैं दमो की तरफ से यह सर्दानजली अर्पित कर रहा हूं से निको को हम लोग करीब एक महने से धरना पर यहां पर बैठे हुए हैं, और इसी बीच यह दुखत घटना पुलवामा में, जम्मू में हो गई है, तो हम लोगों को इतना दुख हुआ है, क्योंकि वो हमारे घरों के भाई, बेटे और सरहत पे वो हाथसा जो हुआ है, तो हम लोग अहत हुए हैं, तो इसी कारण से हम लोगों सभी लोगों ने अपने मुन्नन संसकार करवाए और अपने घर की भाती बेदना दोख ब्यक्त करते हुए, आज यह मुन्नन संसकार कारिक्रम यहां पर किया है, दमों में, देश के जवानों के शब देखकर हर किसी का खून खोल गया, दमों में भी लोग आतंग की हमले से नाराज हैं, इन लोगों ने मोदी सरकार से कहा कि समय रहते ऐसी नापाक हरकत करने वाले पाकिस्तान को सबक सिखाया जाए, रिवा नगरनिगम अब समस्या का ओनलाइन समाधान करेगा, इससे लोगों को नगरनिगम के चकर काट करने निगम के चक्कर नहीं काटने होंगे उन्होंने कहा कि अब इस तरह के सारे कार ओनलाइन प्रोसेस से तहत घर बैट कर किये जा सकते हैं करता है उसके अनुसार में तो कोगा कि जन्म मुर्टू के पंजियन से लेकर शाधी का पंजियन या कार्ड की स्थिति प्रते वार्ड की उसमें हो शुरू वहां से हो आदमी को जोनल करेया या हमारे करेयाले में आना लब्ड उसका आवेदन उसी अस्तर पर हो नेरागरित होकर करके महीं से वह करने के लिए निगम आयुक ने कहा कि सभी वार्डों में ऑनलाइन शिकायत सेवा भी शुरू होने जा रही है इस सुविधा के शुरू होने से हर वार्ड का निवासी अपने ही छेत्र में जाकर निगम के द्वारा बने कंट्रोल रूम में शिकायत कर सकेगा जिसके बाद उनकी समस्या सीधे निगम आयुक तसले कर इस्थानिये पार्षद और महापौर तक पहुचेगी और उसका तुरंत निराकरण किया जाएगा पूर्वे मंत्री नरुत्तम मिश्रा ने दिग्विजा सिंग पर बड़ा हम मंत्री बनाया है मिश्रा ने सरकार पर तंच कहती हुए कहा कि यह यूटन वाली सरकार है नरुत्तम मिश्रा ने कहा कि जो जवाब सरकार के मंत्रियों को सदन के अंदर देना चाहिए वो सदन के बाहर दे रहे हैं नरुत्तम मिश्रा ने मुखमंत्री पर भी निशाना साती तो दो मंत्रियों ने जो ख्वयम का जबाब है बाहर जाके उसका जबाब दिया कि छलते सदन में मान परमपराओं का प्रक्रीयाओं का पालन करके उनको सदनके अंदर ही अपना इस्पश्टी करण देना था अगर कोई ब्रह्म की इस्तिती थी तो मैं मानता हूँ कि मुख्यमंत्री जी ने ट्वीट करके भी नियम प्रप्रा का उलंगन किया है और मंत्रियों ने भी किया है और दिग्विजे सिंग जी ने सदन की कारवाई को बाधित करने की भी कोशिश किये ऐसी मेरी माननिता है ये एक बात है दूसरी बात ये भी है कि कांग्रेस किस तरह से अंतर विरोधों से जूज रही है ये दूसरा पक्ष है आप देखें एक पार्टी का महासचिप या नेता जो जिसको आप लोग सुपर सीएम कहते हैं वो अपने मंत्रियों से संबाध हींता की स्थिति है उनकी वो चाहते तो ये बात फोन पर के अपने मंत्रियों से कहके उसका खंडन करा सकते थे लेकिन मीडिया के माध्यम से ट्वीटर के माध्यम से अपने मंत्रियों को ये कहना खास कर उन मंत्रियों को जो कमलनात और सिंदिया गुठके हैं और उने अपने गुठके किसी मंत्री को ऐसी सीख कभी नहीं दिये मेरा तो मानना है कि जब तक जैवर्दन जी सीम के के पद के लाइक नहीं होंगे तब तक वो इसको अस्थरी रखेंगे सरकार को मेरतों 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 म नंसलेगों नकसलिएं ने बस्तर के प्रशाष्णिक और पुलिस अधिकारिएंगे समक्ष्ये समर्पन किया करने वादेए नकसलिओं वे एक महिला भी शामिल है नकसलिओं के प्लाटू 192 प्लाटू 22 के इसंप कमांडर हैं बता दें के नक्सलियों ने 2 भरमार और 1 315 बोर पिष्टल के साथ आत्म समर्पन किया आत्म समर्पित करने वाले नक्सलियों मैंसे 5.36 रग सरकार ने इनाम गोशित किया है कुछ जन्ताना सरकार के अध्यक्ष हैं, कुछ जन्ताना सरकार के सदस्ट हैं, कुछ मिलिश्या कमांडर हैं और इसमें कंपनी नमबर दो के भी सदस्ट हैं और इनके द्वारा संगठर में रहते वे कोई SLR धारत करते थे कोई AK-47 और कोई जो कंट्री मेड वेपन जिसको हम भरमार बुलते हैं, इसके लावा कुछ स्मॉल एक्षन के जो पट्टा 315 बूर का है, इनके द्वारा धारन क्या जाता है जानकारी के अनुसार सरिंडर करने वाले नक्षलियों पर पुलिस पार्टी पर हमला, ग्रामनियों को धंकाने, निर्मान कार में लगे वहानों में आग लगाने के साथ अवैद वसूले के भी आरोप हैं, पुलिस सरिंडर करने वाले नक्षलियों से पूछ टाच कर रही ह सुनील कपे शर्मा के फिल्म भारत का प्रमोशन करने आएंगे कपपे शर्मा के साथ सल्मान और काट्रीना कैफ भी नज़र आएंगे सुनील ग्रोवर कपे शर्मा को एक साथ एक मज़ पर देखने की इच्छा रखने वाले फैंस के लिए फुश खबरी है खबर है के सुनिल ग्रोवर जल्दी हीदा कपेशरमा शो में नजर आने वाले हैं लेकिन वे बतोर डाक्टर मश्यूर गुलाटी या गुत्थी के किरदार में नहीं बलकि एक सेलिबिटी के तौर पर शो में एंट्री करेंगे सुनिल ग्रोवर कपिल के शो में अपने फिल्म भारत को प्रोमोट करने पहुंचेंगे सल्मान खान और कैटरीना कैफ के साथ ही सुनिल भी इस फिल्म में गैस के तौर पर नज़र आएंगे जाहर कपिल और सुनिल के फैंस के लिए बेहत खास दिल्चस्पन जारा होगा खबर ये भी है के भारत फिल्म के प्रोमोशन के लिए सल्मान खान और कैटरीना नहीं कपिल शर्माशों में सुनिल को पहुंचने के लिए तैयार किया इस पुलिटिन में फिलहाल इतना ही आप देख लए उस दखहला आपके हद्वेस्वें फेर्वार की तरहा जरजर भुपाली आपके साथ आपको सुनाइंगे भैरन समचार नमस्कार वैरन समाचार है आपको विलकम कर रहे हूं मेरा नाम है जर जब हो पाली अगर्मी पढ़ने लगी बता रहे हूं प्लेन भाय जरा ठंडा बंडा फिलवाव सबको हाँ वह इम्रान खान किया कह रहे हैं बातकीत में एक्सपर्ट होते हैं इनकी थीन भी भी आ इनको छोड़के नहीं जाती बता इनकी जो आर्थ बेवस्ता च्वारा हो जाई बता रहे हूं अभी लेटेस्ट नियु यह काई है इसर पर अमार सिंग है ना जो मुलाहिम सिंग के फ्रेंट वो कह रहे हैं कि मोदी ना लोगपुरिस ने राजनी थी कि बता पहले मुलाहिम सिंग बोले यह मोदी जी फिर से इनकी बहुत पेड़ लगे नर्वदा के किनारी इस पर इनके जो स्टेटमें दिख्विजासिंग मुनमुना गए उनने आगा परिक्रमा मेने करी वहां कौन सी पेड़ लगे मुझे पताए हां सर्जेंसिंग बर्मा बोल लहे हैं इनको यहने ट्रेनिंग की जरूवते मंत अने लंबानी बगेरा इन्होंने एक्स्टन कंपणी से चार तो त्रेपन करोन का वो कर्जा ले लिया था खागा है उनके बता रहा हूं और को रटने बोला है उनको जल्दी देो बड़े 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 उद्योग पाथी कर्जा ले रहे हैं तो हम भी लेला है अरे कलना प्रिस्त्र ओडा लिया है बता रहा हूं वहत गुस्य में बहुत ज्यादा हूं अच्छा सौधी अरप के प्रिंस पाथुस्तान के बाद अब इंडिया आये हुए कल मोधी जी इनसे गले मिल लिया है वह नहीं मुझे पता है पूछो मैं बता रहा हूं उन्होंने पाकिस् पाकिस्तान को इन्होंने इदायत दे दिया ठीक रहा हूं बता रहा हूं इस समय पाकिस्तान के जितने भी नेता बगेरा है ना सब टॉलेट में बैटे हुए पूछो क्या हूं अरे इंटरनेशनल प्रेशर इतना बना हुए हां और दूसरी बात यह बतानों यह ख़बर इ नीम की दातों हां मैं मेरा टाइम हो गया अब मैं नीम की बढ़ बजा रहे हूं तातों तोड़ने नावजकार आप देख रहे हैं तखल नियूँ